हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel LKB Study Channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम आपके लाए POLYTECHNIC GTI maths के चैप्टर एट्थ। चैप्टर एट्थ हमने कौन से स्टार्ट किया था? लघुगणक। इसका आज हम Part-3rd लाएँ। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस करना। क्वेश्चन नंबर वन क्या है हमारा? यदि x equal to log a base b comma y equal to है हमारा लॉग बी बेस सी तथा जेड इक्वल टू है लॉग सी बेस ए, तब हमें किसकी वैल्यू बतानी है? एक्स वाई जेड की, यानी कि एक्स वाई जेड का मान होगा। ये जो चार ऑप्शन दिए हैं इसमें से हमें राइट ऑप्शन में टिक करना है। एक्स की वैल्यू एक्स, एक्स बराबर क्या दिया हमें? Log a base b, y बराबर क्या दिया हमें? लॉग बी बेस सी, और जेड बराबर क्या दिया? लॉग सी बेस ए। अब हम क्या कर रहे हैं, इन तीनों की आपस में गुणा कर दे रहे हैं। समीकरण एक मान ले रहे हैं, समीकरण दो, इसे समीकरण तीन, तो समीकरण एक गुणा दो गुणा तीन, इन तीनों के आपस में क्या कर ले रहे हैं? गुणा कर रहे हैं। तो ये जो लेफ्ट हैंड साइड में है, ये लेफ्ट हैंड साइड वालों की लेफ्ट हैंड साइड में होगी मल्टीप्लाई और राइट हैंड साइड वालों की राइट हैंड साइड में। जब इनकी मल्टीप्लाई होगी तो यहाँ एक्स वाई जेड हो जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड में तीनों की मल्टीप्लाई हो गई, ऐसी राइट हैंड साइड में इन तीनों की मल्टीप्लाई होगी। तो ये log a base b multiply में आ जाएगा log b base c, multiply में लॉग सी बेस ए। अब ये एक्स वाई जेड तो हमारा ऐसे ही रहेगा। लॉग ए बेस बी, इसे हम क्या लिख सकते हैं? Log a upon log b into log b base c, इसे हम क्या लिख सकते हैं? Log b upon log c. अब लॉग सी बेस ए, इसे हम क्या लिख सकते हैं? Log c upon log a. अब ये लॉग बी से ये लॉग बी हमारा कैंसिल वन बार में, लॉग सी से लॉग सी भी वन बार में कैंसिल, लॉग ए से लॉग ए भी वन बार में कैंसिल। तो x y z equal to क्या आ गया? वन की वन से मल्टीप्लाई होगी तो वन आएगा, वन की वन से होगी तो वन आएगा। X y z equal to क्या आ गया? वन। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है वो हमारा क्या होगा? Right answer. X y z की वैल्यू कितनी आ गई हमारी? वन आ गई। क्वेश्चन टू, क्वेश्चन टू क्या है? यदि एफ एक्स, एफ एक्स बराबर है log sine x base e तथा फाई एक्स बराबर है log cos x base e, तो हमें ई की power two f x plus e की पावर टू फाइव एक्स का मान है, हमें इसका मान बताना है। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। ये जो हमारे सिंबल होता है ये, ये हमारे किसका होता है सिंबल? फाई का होता है। और ये तो साइन एक्स है और ये कॉस एक्स है। हमें क्या दिया? एफ एक्स बराबर log sine x base e और फाई एक्स बराबर log cos x base e, तब हमें इसकी वैल्यू बतानी है। तो दिया क्या क्या हमें? एक तो एफ एक्स बराबर दिया हमें कितना? Log sine x base e, और फाई एक्स बराबर कितना दिया हमें? हमें फाई एक्स बराबर दिया है log cos x बेस ई, ये हमें दिया है। हमें किसकी वैल्यू बतानी है, ई की power two f x plus e की पावर टू फाइव एक्स। अब ई की पावर टू तो ऐसे ही हमारा, और इस एफ एक्स की वैल्यू कितनी है, एफ एक्स की वैल्यू है log sine x base e. अब ये प्लस ऐसे ही ई की पावर टू भी ऐसे, इस फाइव एक्स की वैल्यू कितनी दी है, फाइव एक्स की वैल्यू दी है log cos x base e. अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं कि जो हमारा लॉग एम की पावर एन, लॉग एम की पावर एन हमारा क्या होता है, एन लॉग एम होता है। तो ये एन लॉग एम की फॉर्म में है, एन लॉग एम, तो हमें इसे लिखेंगे लॉग एम की पावर एन में, यानी कि ये ई की power log sine square x हो जाएगा। बेस ई हमारा ऐसे, ये टू कहाँ पहुँच जाएगा, पावर में। जैसे ये एन लॉग एम की फॉर्म में है, हम उसे लॉग एम की पावर एन की फॉर्म में रख दिया, प्लस ऐसे ये हमारा हो जाएगा ई की power log base e cos square x. ये टू कहाँ पहुँच गया, यहाँ पावर में। अब हमारा एक फॉर्मूला और होता है क्या कि ई की power log f x, e की पावर लॉग एफ एक्स हमारा कितना होता है, एफ एक्स होता है। तो यहाँ ई की power log sine square x है, ये अपने आप में किसकी जगह है, एफ एक्स की जगह है। तो ई की power log sine square x कितना हो जाएगा हमारा, sine square x plus e की power log cos square x, ये हमारा कितना हो जाएगा, कॉस स्क्वायर एक्स। अब sine square x plus cos square x की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है। ये इसका क्या हो गया आंसर। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर टू है, इसका जो हमारा ऑप्शन नंबर डी है वो हमारा क्या होगा, right answer. Question three, question three क्या हमारा, यदि log nine base a equal to two है, comma log eight base b equal to three है, तो हमें लॉग बी बेस ए बताना है कितना होगा। तो हमें क्या क्या दिया, एक दिया log nine base a equal to two दिया है, दूसरा हमें क्या दिया log eight base b equal to three दिया है। तो अब यहाँ हमारे कैसे होगा, हमें एक तो ये चीज़ दी गई है और एक ये चीज़ दी गई है। अब हमारा एक फॉर्मूला होता है कि अगर log x base e equal to है हमारा वाई, क्या log x base e equal to क्या हमारा वाई है। अगर यहाँ मैं इस लॉग को हटा दूँ तो जो x इक्वल टू होगा वो हमारा क्या होगा, e की पावर वाई होगा। ये हमारा क्या है, फॉर्मूला होता है। अब यहाँ log nine base a equal to two है, जब मैं यहाँ लॉग हटाऊंगा तो ये नाइन इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा, ए की पावर टू हो जाएगा। इस फॉर्मूले से हो गया ये नाइन होता हमारा थ्री का स्क्वायर और ये ए का स्क्वायर है। अभी स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा यहाँ, तो ए इक्वल टू कितना आ गया थ्री, ये ए की वैल्यू आ गई। अब ऐसे ही यहाँ जब मैं इस लॉग को हटाऊंगा तो एट इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा, बी की पावर थ्री। एट को मैं क्या लिख सकता हूँ, टू की पावर थ्री, यहाँ बी की पावर थ्री है। अब ये जो हमारी सेम पावर है तो ये सेम ये आपस में क्या हो जाएंगे कैंसिल, तो बी इक्वल टू क्या हो जाएगा टू। अब हमें वैल्यू किसकी बतानी है, वैल्यू बतानी है लॉग बी बेस ए की। तो ये हमारा लॉग ऐसे ही इस बी की जगह कितना आ जाएगा टू और इस बेस ए की जगह कितना आ जाएगा थ्री, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई लॉग टू बेस थ्री। तो ये हमारा जो क्वेश्चन नंबर थ्री है इसका जो ऑप्शन नंबर ए है वो हमारे क्या होगा right answer. Question fourth, question fourth क्या है हमारा, यदि log x base ten equal to y हो तो log x square base one thousand बराबर है। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए इसमें राइट ऑप्शन में टिक करना है। हमें log x base ten equal to कितना दिया, वाई दिया, तो हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो हमें दिया क्या, हमें दिया log x base ten equal to y दिया, ये हमें दिया है। और वैल्यू किसकी फाइंड करनी है, हमें वैल्यू फाइंड करनी है log x square base one thousand की वैल्यू फाइंड करनी है। तो ये हमारा लॉग एक्स स्क्वायर ऐसे ही इस वन थाउजेंड को हम क्या लिख सकते हैं, टेन की पावर थ्री लिख सकते हैं। कितना, टेन की पावर थ्री। अब हम फॉर्मूला जानते हैं कौन सा, कि लॉग एम की पावर एन हमारा कितना होता है, एन लॉग एम। तो ये लॉग एम की पावर एन है ये, तो ये टू हमारे कहाँ जाएगा लॉग से पहले, तो ये हमारा हो जाएगा टू लॉग एक्स, बेस कितनी है हमारी टेन की पावर थ्री। अब ये हमारा टू ऐसे ही, अब इस लॉग एक्स बेस टेन की पावर थ्री को हम क्या लिख देंगे, log x upon log ten की पावर थ्री। अब, अब ये हमारा टू ऐसे ही, लॉग एक्स भी ऐसे ही, अब ये लॉग एम की पावर एन बनना है फिर से, लॉग एम की पावर एन क्या होता है, एन लॉग एम, तो थ्री हमारा कहाँ जाएगा पहले, तो ये हो जाएगा थ्री लॉग टेन। अब ये हमारा टू अपॉन थ्री ऐसे ही लॉग एक्स बेस टेन इतने को log x upon base ten को हम क्या लिख सकते हैं, लॉग एक्स बेस टेन। अब ये हमारे क्या हो जाएगा टू अपॉन थ्री ऐसे ही, और लॉग एक्स बेस टेन की वैल्यू कितनी दी है हमें क्वेश्चन में, वाई दी है, तो ये हो जाएगा टू वाई अपॉन थ्री। ये इसका क्या हो गया आंसर। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर है इसका जो हमारा ऑप्शन नंबर डी है वो हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा, two y upon three. Question five, question five क्या हमारा लॉग बेस टू और ब्रैकेट में लॉग बेस टू और ब्रैकेट में लॉग बेस टू सिक्सटीन का मान है। इसका हमें क्या बताना है, मान बताना है, ये जो पूरा हमारा व्यंजक दिया गया और ये जो चार ऑप्शन दिए गए इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें किसकी वैल्यू बतानी है, लॉग बेस टू, फिर है हमारी ब्रैकेट, फिर लॉग बेस टू, फिर ब्रैकेट के अंदर लॉग बेस टू सिक्सटीन, इसकी हमें क्या बतानी है, वैल्यू बतानी है। तो ये जो हमारा लॉग बाहर वाला सबसे लॉग बेस टू है ये हमारा ऐसे ही रहेगा, ये अंदर वाला लॉग बेस टू ऐसी। अब ये सबसे अंदर लॉग बेस टू, अब ये जो सिक्सटीन है, सिक्सटीन को हम क्या लिख सकते हैं, सिक्सटीन को लिख सकते हैं टू की पावर फोर। अब हमारा ये लॉग बेस टू हमारा ऐसे ही, अंदर वाला लॉग बेस टू हमारा ऐसे ही। अब यहाँ हमारे क्या बनना है, लॉग एम की पावर एन, लॉग एम की पावर एन हमारे क्या होता है, ये हम एक फॉर्मूला जानते हैं चूंकि क्या लॉग एम की पावर एन हमारा होता है एन लॉग एम, तो ये फोर कहाँ जाएगा लॉग से पहले, तो ये हो जाएगा four log two base two.
ये हो गया हमारा। अब एक फॉर्मूला हम और जानते हैं कि log base e, log e base equal to कितना होता है, वन होता है। तो ये हमारा लॉग बेस टू ऐसे ही, ये भी लॉग बेस टू ऐसे ही, ये फोर ऐसे ही, इस लॉग टू बेस टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। अब ये हमारा लॉग बेस टू ऐसे ही, लॉग बेस टू, फोर की वन से कितना हो जाएगी मल्टीप्लाई, फोर वन सा फोर। अब इसके बाद क्या होगा, ये लॉग बेस टू ऐसे ही हमारा, ये लॉग बेस टू भी ऐसे ही, इस फोर को हम क्या लिख सकते हैं, टू की पावर टू लिख सकते हैं। वे लॉग बेस टू ऐसे ही। अब यहाँ फिर से बनना लॉग एम की पावर एन, लॉग एम की पावर एन हमारा क्या होता है, एन लॉग एम। तो ये वाला जो पावर वाला टू हमारा कहाँ जाएगा, लॉग से आगे, तो ये two log two base two होता है। अब ऐसे ही अभी मैंने फॉर्मूला बताया क्या कि log base e, log e base e equal to कितना होता है, वन होता है। ये फॉर्मूला हमारा यहाँ पर अप्लाई हो, हो रहा। तो ये लॉग बेस टू ऐसे ही, ये टू ऐसे ही, इस लॉग टू बेस टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो, हो जाएगी। अभी लॉग बेस टू ऐसे ही, टू की वन मल्टीप्लाई होगी तो टू। अब लॉग टू बेस टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन। तो ये जो क्वेश्चन नंबर फाइव है इसका हमारा आंसर, आंसर क्या होगा, वन होगा। लॉग, क्योंकि लॉग टू बेस टू की वैल्यू कितनी आ गई हमारी, वन आ गई। तो हमारे जो क्वेश्चन नंबर फाइव है इसका जो ऑप्शन नंबर डी है वो हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। अब question number six, question number six क्या हमारा, यदि log x base k into log k base three बराबर हो log x cube base x, तो हमें क्या मन, तो हमें x का मान बताना है कि x का मान क्या होगा। तो हमें क्या दिया है, log x base k multiply में क्या है हमारा log k बेस थ्री बराबर क्या है हमारा log x cube base x। तो हमें इसमें क्या बताना है x का मान। तो ये log x base k है, इसे हम क्या लिख सकते हैं, log x upon log k multiply log k base three है, इसे हम क्या लिख सकते हैं, log k upon log three। ऐसे ही log x cube base x को हम क्या लिख सकते हैं, log x cube upon log x। अब ये log k से log k हमारा कैंसिल, यहाँ हम, यहाँ क्या बचा हमारा log x, यहाँ हमारा log three equal to ये log x cube है। ये हम एक फॉर्मूला जानते हैं क्या कि log m की पावर n, log m की पावर n हमारा क्या होता है n log m। इस फॉर्मूले को यहाँ ऊपर अप्लाई करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा थ्री log x बटे में क्या हमारा log x। अब ये हमारा log x से log x cancel, अब ये log x upon log three को हम क्या लिख सकते हैं, log x base three equal to क्या हमारा थ्री। अब अगर हम यहाँ से log हटाएंगे तो x इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये थ्री की पावर थ्री आ जाएगी। अब x इक्वल टू थ्री की पावर थ्री कितना होता है ट्वेंटी सेवन। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है इसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो हम, वो हमारा क्या होगा राइट आंसर।
Question seven, question seven क्या है, यदि A square log x base two equal to है हमारा b upon two log x base four, तो हम बताना है कि इस चारों में से क्या कंडीशन बन सकती है, यानी कि जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें क्या दिया, A square log x base two equal to b upon two log x base four. अब ये ए स्क्वायर ऐसे ही इस लॉग एक्स बेस टू को हम क्या लिख सकते हैं, log x upon log two equal to क्या हमारा बी अपॉन टू। अब लॉग एक्स बेस फोर को हम क्या लिख सकते हैं, log x upon log four. यहाँ ये लॉग एक्स के लॉग एक्स हमारा कैंसिल, यहाँ हमारा क्या बचा ए स्क्वायर बटे में क्या हमारा लॉग टू, यहाँ हमारा क्या बचा बी अपॉन टू और ये वन अपॉन लॉग फोर। ये लॉग फोर है, फोर को हम क्या लिख सकते हैं टू की पावर टू। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं कि लॉग एम की पावर एन हमारा क्या होता है, एन लॉग एम, ये स्क्वायर ऐसे ही बटे में लॉग टू ऐसे ही, ये बी अपॉन टू ऐसे ही वन। अब ये लॉग एम की पावर एन है तो ये जो पावर वाला टू हमारे कहाँ जाए लॉग से पहले, तो ये हमारे क्या जाएगा टू लॉग टू। अब ये लॉग टू से लॉग टू कैंसिल, तो यहाँ क्या बचा ए स्क्वायर, यहाँ हमारा क्या बचा बी अपॉन ये टू की टू में मल्टीप्लाई फोर। अब इस ए स्क्वायर के बटे में वन लेट करके आपस में क्या कर देंगे तिरछी गुणा, तो फोर की ए स्क्वायर में होगी तो फोर ए स्क्वायर और बी की वन में होगी तो बी, तो हमारा क्या आ गया four A square equal to B. तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन है इसका जो ऑप्शन नंबर सी है वो हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। क्वेश्चन एट्थ, क्वेश्चन एट्थ क्या, यदि log x cube minus one minus log x square plus x plus one बराबर जीरो हो तो एक्स का मान होगा। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें क्या दिया, log x cube minus one और minus log x square plus x plus one equal to zero दिया है। तब हमें इसमें से एक्स की वैल्यू बतानी क्या होगी। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं कि लॉग एम अपॉन एन हम क्या होता है हमारा log m minus log n होता है। लॉग एम अपॉन एन हमारा क्या होता है log m minus log n. ऐसी अगर कहीं log m minus log n की फॉर्म है तो हम उसे क्या लिख सकते हैं log m minus log m upon n. ऐसे ही अपने आप में ये जो इतना है पूरा ये क्या है अपने आप में एम है और ये अपने आप में एन है, तो ये log m minus log n बनना है, ये हमारा कितना हो जाएगा लॉग एम अपॉन एन, यानी कि log x cube minus one upon x square plus x plus one equal to ये जीरो है, ये जीरो हमारी किसकी वैल्यू होती है लॉग वन की वैल्यू, तो जीरो की जगह हम क्या लिख सकते हैं लॉग वन लिख सकते हैं। अब हमारा एक फॉर्मूला और होता है क्या, a cube minus b cube का, a cube minus b cube का फॉर्मूला क्या होता है ए माइनस बी और ब्रैकेट में a square plus b square plus a b.
अब यहाँ x पे पावर थ्री है, यानी कि x का क्यूब है, और वन पर भी हम पावर थ्री कर सकते हैं। तो यहाँ a cube minus b cube बनना, a की जगह x है, b की जगह वन है, तो ये लॉग तो ऐसे ही, तो क्या होगा a माइनस बी ब्रैकेट में ए स्क्वायर यानी कि x का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस ए बी, यानी कि x से मल्टीप्लाई होगी वन से, तो नीचे क्या हमारा x square plus x plus one equal to क्या हमारा लॉग वन। अब ये लॉग से लॉग हमारा कैंसिल हो जाएगा, ये x square plus x plus one से ये वाली टर्म कैंसिल, ऊपर नीचे एक जैसी है ना। यहाँ हमारे क्या बचा x minus one equal to में हमारे क्या बचा वन, एक्स इक्वल टू ये वन ऐसे ही, ये माइनस का वन इधर आ गई प्लस का वन, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई टू आ गई। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर एट है, इसका जो ऑप्शन नंबर सी है वो क्या होगा right answer. Question nine, question nine क्या हमारा log a base two equal to है हमारा four minus log four base two. तो हमें इसमें क्या बतानी है, ए का मान बताना है, और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें क्या दिया log a base two equal to क्या दिया four minus log four base two. अब ये लॉग ए बेस टू ऐसे ये माइनस वाली ये टर्म किसकी है माइनस की, इधर आके हो जाएगा plus log four base two equal to है हमारे क्या फोर। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं क्या कि log m into n, log m into n हमारा क्या होता है log m plus log n, ये हमारा क्या होता है फॉर्मूला होता है। अब ये हो रहा log m plus log n हो रहा है, यानी कि ये, तो ये हमारा क्या हो जाएगा लॉग एम इंटू एन, यानी कि log a into four equal to क्या हमारा फोर है। अब ये हमारा क्या हो जाएगा फोर की जब ए में मल्टीप्लाई होगी फोर है इक्वल टू क्या है हमारा फोर है, और ये हमारा बेस क्या है बेस टू है। अब क्या है अगर मैं यहाँ से लॉग हटाता हूँ ये वाला, तो फोर ए इक्वल टू क्या आ जाएगा टू की पावर फोर, यानी कि four a equal to two की पावर फोर मतलब सिक्सटीन, सिक्सटीन से सिक्सटीन को जब फोर से कैंसिल करें कितनी बार में फोर बार में, तो ए इक्वल टू क्या आ गया हमारा फोर आ गया। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है इसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो हमारा क्या होगा right answer. Question ten, question ten क्या है log eight base two into log four base eight into log four base two into log two base four का मान है, और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें किसका मान बताना है log eight base two into log four base eight into log four base two into log two base four. तो लॉग एट बेस टू को हम क्या लिख सकते हैं log eight upon log two multiply log four base eight को हम क्या लिख सकते हैं log four upon log eight multiply log four base two को हम क्या लिख सकते हैं Log four upon log two multiply log two base four को हम क्या लिख सकते हैं? Log two upon log four. Log four से लॉग फोर कैंसिल वन बार में, लॉग टू से लॉग टू कैंसिल वन बार में, लॉग एट से लॉग एट कैंसिल। ऊपर हमारा क्या बचा? ऊपर बचा लॉग फोर, नीचे हमारा लॉग टू बचा है। ये लॉग तो ऐसे ही फोर को हम क्या लिख सकते हैं? टू की पावर टू बटे में क्या हमारा लॉग टू। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं क्या कि लॉग एम की पावर एन हमारा क्या होता है? एन लॉग एम, ये क्या होता है हमारा फॉर्मूला होता है। तो ये लॉग एम की पावर एन हो रहा है, ये ये पावर वाला टू कहाँ है? लॉग से आगे, तो ये हमारा क्या बचेगा? टू लॉग टू बटे में क्या है? टू लॉग, हमारे बटे में लॉग टू। अभी लॉग टू से लॉग टू कैंसिल, तो हमारा आंसर क्या हो गया? टू। तो ये जो क्वेश्चन नंबर टेन इसका जो ऑप्शन नंबर सी है, हम वो हमारा क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर इलेवन, क्वेश्चन क्या है? Log zero point zero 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 one base ten का मान क्या होगा? और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें किसकी वैल्यू बतानी है? लॉग ज़ीरो पॉइंट फाइव बार ज़ीरो है, फिर वन है, बेस टेन है, इसकी वैल्यू बतानी है। तो लॉग बेस टेन ऐसे ही, इसमें हम क्या करेंगे? ज़ीरो पॉइंट फाइव बार ज़ीरो ऐसे ही, बट्टे में हम क्या मान लेंगे? वन और ऊपर से पॉइंट हटा देंगे, तो नीचे कितने ज़ीरो बचेंगे? सिक्स ज़ीरो, वन ये सिक्स ज़ीरो हो गए। अब ये लॉग बेस टेन ऐसे ही, ऊपर क्या बचा? वन, नीचे है वन के आगे सिक्स ज़ीरो, तो हम इसे क्या लिख देंगे? टेन की पावर सिक्स लिख देंगे। ये लॉग बेस टेन ऐसे ही, ये प्लस की पावर है, टेन की पावर सिक्स है, जब ऊपर जाएगी तो हमारा क्या हो जाएगा? टेन की पावर माइनस सिक्स। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं कौन सा? लॉग एम की पावर एन, हमारा क्या हो जाएगा? एन लॉग एम। तो ये जो लॉग एम की पावर एन हो रहा है, एम की जगह तो टेन है, एन की जगह माइनस सिक्स है, तो ये माइनस सिक्स कहाँ जाएगा? आगे। और यहाँ हमारा क्या बचेगा? लॉग टेन बेस टेन। अब हमारा एक फॉर्मूला और होता है कि log e base equal to क्या होता है हमारा? वन होता है। तो ये माइनस सिक्स तो ऐसी लॉग टेन बेस टेन की वैल्यू कितनी होगी? वन। माइनस सिक्स की वन से मल्टीप्लाई होगी तो माइनस सिक्स। तो जो क्वेश्चन नंबर इलेवन है इसका जो ऑप्शन नंबर सी है वो क्या होगा? Right answer. Question twelve, question twelve क्या है? Log three base two into log four base three into log five base four into log six base five into log seven base six into log eight base seven का मान होगा। इसका हमें मान बताना और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें क्या दिया है? Log three base two multiply log four base three multiply log five base four multiply log six base five multiply log seven base six multiply log eight base seven. इसकी हमें वैल्यू बतानी, इसका मान बताना।
तो ये लॉग थ्री बेस टू है, इसे हम क्या लिख सकते हैं? Log three upon log two multiply. Log four base three है, इसे हम क्या लिख सकते हैं? Log four upon log three multiply. Log five base four, इसे हम क्या लिख सकते हैं? Log five upon log four multiply. Log six base five, इसे हम क्या लिख सकते हैं? Log six upon log five multiply. Log seven base six, इसे हम क्या लिख सकते हैं? Log seven upon log six. अब लॉग एट बेस सेवन, इसे हम क्या लिख सकते हैं? Log eight upon log seven. अभी लॉग सेवन से log seven cancel, log six से log six cancel, log five से log five cancel, log four से log four cancel, log three से लॉग थ्री कैंसिल। ऊपर हमारा क्या बचा? लॉग एट बचा, और नीचे हमारा क्या बचा? लॉग टू बचा। अब लॉग एट है, एट को हम क्या लिख सकते हैं? टू की पावर थ्री, नीचे क्या हमारा लॉग टू है। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं कौन सा, कि लॉग एम की पावर एन हमारा क्या होता है? एन लॉग एम। तो अब इस फॉर्मूले जब हम ऊपर अप्लाई करेंगे तो ये लॉग एम की पावर एन, एम की जगह टू है, एन की जगह थ्री है, तो ये थ्री कहाँ जाएगा? लॉग से आगे थ्री लॉग टू बटे में क्या है? लॉग टू। अब लॉग टू से लॉग टू कैंसिल, तो हमारा आंसर क्या आ गया? थ्री आ गया। तो जो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, इसका जो ऑप्शन नंबर डी है वो क्या होगा इसका right answer. Question thirteen, question thirty क्या, आधार थ्री की पावर वन बाई थ्री पर एट्टी वन यानी कि इक्यासी के लघुगणक का मान होगा। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है, यानी कि हमें बतानी है लॉग एट्टी वन की वैल्यू, मगर आधार क्या लेना, आधार ये लेना करणी थ्री और उसके अंदर भी थ्री, इस ये हमें आधार क्या लेना है, ये ये जो दिया है हमारा थ्री की पावर वन बाई थ्री, तो इसका हमें मान बताना है। तो ये हमारा कैसे होगा, लॉग एट्टी वन, एट्टी वन हमारा क्या होता है, नाइन का स्क्वायर होता है, और ये जो हमारा लिखा है ये, ये इसका मतलब होता है थ्री की पावर वन बाई थ्री, तो इसे इसकी जगह हम क्या लिख देंगे, थ्री की पावर वन बाई थ्री। अब लॉग नाइन का स्क्वायर हो रहा है और बेस क्या है, थ्री की पावर वन अपॉन थ्री। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं क्या, लॉग एम की पावर एन, लॉग एम की पावर एन हमारा क्या होता है, एन लॉग एम, तो ये टू कहाँ जाएगा, आगे आ जाएगा, क्योंकि ये लॉग एम की पावर एन बनना है, तो ये टू लॉग नाइन हो जाएगा। और बेस क्या है इस थ्री की पावर वन अपॉन थ्री, अब टू ऐसे ही लॉग नाइन बेस क्या है, थ्री की पावर वन अपॉन थ्री, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, log nine upon log three की पावर वन बाई थ्री। अब ये टू ऐसे ही, ये लॉग नाइन है, लॉग नाइन क्या होता है हमारे थ्री का स्क्वायर होता है। अब ये लॉग एम की पावर एन है, यहाँ भी लॉग एम की पावर एन हो रहा है, एम की जगह क्या है थ्री है, एन की जगह वन अपॉन थ्री, ये जो पावर है वन अपॉन थ्री ये कहाँ आ जाएगी, लॉग से आगे आ जाएगी वन अपॉन थ्री, यहाँ हमारा क्या बचा लॉग थ्री बचा।
अब ये जो थ्री है ये कहाँ पहुँच जाएगा, ऊपर पहुँच जाएगा। थ्री की टू में जब मल्टीप्लाई होगी तो कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। और ये लॉग एम की पावर एन यहाँ फॉर्मूला बनना है, तो ये टू कहाँ जाएगा, लॉग से पहले, टू लॉग थ्री अपॉन में कितना हमारा लॉग थ्री। अब ये लॉग थ्री से लॉग थ्री कैंसिल, सिक्स की टू में मल्टीप्लाई होगी तो कितना आ जाएगा, ट्वेल्व। ये इसका क्या हो गया आंसर। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, इसका जो हमारा ऑप्शन नंबर डी है वो इसका क्या होगा, right answer. Question fourteen, question fourteen क्या है, zero point zero zero one का दस आधार पर लघुगणक का मान होगा। जैसे अपने अभी हमने क्वेश्चन नंबर थर्टीन कराई, बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन है। अब हमें log zero point zero zero one की वैल्यू बतानी। अब यहाँ आधार क्या लेना है, टेन लेना है। अब तो यहाँ ये हमारा क्या होगा, लॉग ये जो हमारा zero point zero zero one है, इसमें हम क्या करेंगे, ऊपर से पॉइंट हटा देंगे तो नीचे कितने जीरो बढ़ जाएंगे, तीन जीरो। और बेस कितना हमारा टेन है। अब ये लॉग बेस टेन है ऐसे ही, ऊपर क्या बचा वन, ये वन क्या आ गई थ्री जीरो, इसे हम क्या लिख देंगे टेन की पावर थ्री। अब ये लॉग बेस टेन ऐसे, ये टेन की पावर थ्री जब ऊपर जाएगी तो हमारी किसकी हो जाएगी, माइनस की, तो ये टेन की पावर माइनस थ्री। अब यहाँ हमारे क्या फॉर्मूला बनना, लॉग एम की पावर एन, लॉग एम की पावर एन हमारा क्या होता है, एन लॉग एम, एम की जगह क्या है टेन है, एन की जगह माइनस थ्री है, तो ये माइनस थ्री कहाँ जाएगा लॉग से पहले, तो ये हमारा क्या होता है लॉग टेन बेस टेन। अब हमारा एक फॉर्मूला ये भी होता है कौन सा, कि लॉग ई बेस ई हमारा कितना होता है वन होता है, तो माइनस थ्री ऐसी। अब लॉग टेन बेस टेन की वैल्यू कितनी होगी वन, अब माइनस थ्री की जब वन से मल्टीप्लाई होगी तो माइनस थ्री। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, इसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो हमारा क्या होगा, right answer. Question number fifteen, question number fifteen क्या है हमारा, log B C upon A square plus log A C upon B square plus log A B upon C square का मान होगा। हमें इसका मान बताना और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमारे क्या दिया है, log B C upon A square plus log A C upon B square plus log A B upon C square, इसका हमें क्या बताना है, मान बताना है। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं क्या, कि लॉग एम इंटू एन हमारा क्या होता है, log M plus log N. तो यहाँ ये जो लेफ्ट हैंड साइड है लॉग एम प्लस एन, ये फॉर्म है, ये लॉग एम समझ लीजिए, इसे हम एम मान ले रहे हैं, इसे हम एन मान ले रहे हैं, इसे हम ओ मान ले रहे हैं। जैसे अगर ये हमारे तीन की टर्म हो, जैसे कि log M into N into O हो ये हमारा, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, यही हमारा log M plus log N plus log O, ये हमारा फॉर्मूला बन जाएगा। तो इस फॉर्मूले से हम इसे क्या लिख देंगे, log m into N, N की जगह ये A C upon B square into O, O की जगह क्या A B upon C square. तो ये log B C upon A square into log A C upon B square into A B upon C square, इसकी जगह ये लिख दिया, किस फॉर्मूले से, इस फॉर्मूले से। अब ये हमारा क्या हो रहा, ये दो ए हैं, एक ए से ये ए कैंसिल, दूसरे से ये कैंसिल। अब एक बी से ये कैंसिल, इस बी से ये बी कैंसिल, ये दो सी हैं, एक सी से ये सी कैंसिल, दूसरे सी से ये के ये सी कैंसिल। तो हमारे क्या बचा अंदर वन बचा, लॉग वन, और लॉग वन की वैल्यू कितनी होती है, ज़ीरो होती है। तो ये जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, इसका जो ऑप्शन नंबर ए है वो हमारा क्या होगा, राइट आंसर।